हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आई हूँ। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज मैं आपको बताऊंगी कि हमारे ब्लाउज़ का अगर नेक बड़ा हो गया है तो आप उसे किस तरीके से छोटा कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से नेक को छोटा करना बताऊंगी। इसमें आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और बहुत ही फिनिशिंग से आपका जो नेक है छोटा हो जाएगा और बहुत ही प्यारा आपका एक लुक इसमें क्रिएट होगा। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक को छोटा करने के लिए सबसे पहले हमने ब्लाउज़ में से कुछ बचे हुए फैब्रिक को लिया है। एक हमने छोटा अस्तर का टुकड़ा लिया है। इसके बाद में हमने एक ये कैनवास का टुकड़ा लिया हुआ है। सबसे पहले कैनवास के टुकड़े को हमें मेन फैब्रिक पर स्टिच करना है। इस तरीके से मेन फैब्रिक पर रखते हुए हम इसे पेस्ट कर लेंगे। इसे हमने मेन फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया है। इसके बाद में हमें हमारे अस्तर के टुकड़े को लेना है और इसे हमें सीधा करते हुए सीधी साइड पर अस्तर के टुकड़े को रखेंगे। उसके बाद हमें एक सीधी सिलाई इस पर लगानी है। इस तरीके से हम इसे सीधा कर लेंगे। इसके बाद हमें हमारे अस्तर वाले फैब्रिक को इसके ऊपर रखते हुए इस तरीके से एक सीधी सिलाई लगाएंगे। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें ये सिलाई लगानी है। जब ये हमारी सिलाई लग जाएगी, इसके बाद हमें इसे इस तरीके से ओपन करना है और हमें एक कॉर्नर पर स्टिच करना है। अस्तर वाले पार्ट पर हमें इसे स्टिच करना है। इसके बाद में हमें इसे इस तरह से अंदर की तरफ पलट देना है। अंदर की तरफ पलटने के बाद इसके तीनों साइड्स पर हमें stitching करनी है। इसी तरीके से हमें इसे तीनों साइड से स्टिच कर लेना है। इसके बाद में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसका हम कट कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद हमें इसे सेंटर से फोल्ड करना है। इस तरीके से सेंटर से फोल्ड करने के बाद हमें सेंटर पर एक मार्किंग कर लेनी है। इसकी सेंटर मार्किंग करने के बाद हमें हमारे ब्लाउज़ को लेना है। जो नेक हमें छोटा करना है उसे हमें इस तरीके से इसके ऊपर रखना है। सेंटर वाले पार्ट को हमें जो सेंटर वाला हिस्सा है नेक का वहाँ पर प्लेस करना है और इसे इस तरीके से अच्छी तरह से जमाते हुए हमें इसे रखना है। इसके बाद में हमें इस पर मार्किंग करनी है। जितना भी हमारा ये ब्रॉड है हमें इसे खींच कर नहीं लेना है, बिल्कुल जितना यह आ रहा है उतना ही हमें इसे लेना है और ध्यान रखना है कि नेक की ब्रॉडनेस हमारी ज़्यादा ना हो जाए, इसीलिए हमें उस चीज़ का ध्यान रखते हुए नेक की मार्किंग करनी है।
मार्किंग करने के बाद हम इन्हें इसी तरीके से जैसे हमने इसे रखा हुआ है, इस तरीके से हमें इसे पिनअप कर लेना है। पिनअप करने से हमें इसे स्टिच करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत ही आसानी से हमारा ये स्टिच हो जाएगा, इसीलिए हम इसे पिनअप करेंगे। और इसमें मार्किंग करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि पिनअप करने के बाद भी हमारा इधर उधर थोड़ा बहुत हो सकता है, इसीलिए हमें पिनअप के साथ साथ मार्किंग भी करनी है। इसे अच्छी तरह से पिनअप करने के बाद अब हमें इसे इस पर stitching करनी है। हमें अपनी मार्किंग को ध्यान में रखते हुए इस पर स्टिच करना है। जहां हमारी मार्किंग है, हमारे नेक को हमें उसी जगह पर प्लेस करना है और स्टिच करते जाना है। और जहां से हम stitching को स्टार्ट करेंगे वहां पर हमें पक्की सिलाई ज़रूर लगानी है ताकि हमारा यह निकले नहीं। इसी तरीके से हमें पूरे नेक में अच्छी तरीके से इसे स्टिच कर लेना है। इस तरीके से हमें इसे स्टिच करके तैयार कर लेना है। अब हम इसकी पिंस को निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने इस पर इसे स्टिच करके तैयार किया है। इसके बाद में हमें ब्लाउज़ को उल्टा करना है और जो हमने ये पैच लगाकर तैयार किया है इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट करेंगे। इस तरीके से बहुत ही सावधानी से आपको इसे कट करना है। कभी-कभी हम ध्यान नहीं देते हैं तो हमारा ब्लाउज़ भी कट हो सकता है, इसीलिए सावधानी से हम इसे कट कर लेंगे। जितना भी आप एक्स्ट्रा मार्जिन इसमें रखना चाहें रख सकते हैं, बस हाफ इंच से ज़्यादा मार्जिन रखते हुए आप इसे कट कर लीजिए। इस तरीके से हमारा ये जो पैच है लगकर तैयार हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.